हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय श्री कृष्णा ज़रूर लिखें। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब आपके अंदर ओवुलेशन हो जाता है, अगर आपने ओवुलेशन के टाइम रिलेशन मेंटेन किए होंगे तो उसके बाद आपकी बॉडी में आपको क्या क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं जो आपको ये कंफर्म कर देते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं, आपके गर्भ में बच्चा आ गया है। देखिए फ्रेंड्स, जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसको सबसे पहले चेंजेस उन बॉडी पार्ट्स में दिखाई देते हैं जो डायरेक्टली आपके बच्चे से जुड़े होते हैं। जैसे ही आपका यूट्रस, आपके यूट्रस में इम्प्लांटेशन होता है और यूट्रस आपके नाभि से नीचे होता है, इसलिए प्रेग्नेंट होने के तुरंत बाद लोअर एब्डोमेन में कुछ चेंजेस आते हैं जिनके, जिनको अगर आप शुरुआती समय में नोटिस करें तो आप ये कंफर्म कर सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं और ये सिम्टम्स आपको ओवुलेशन के बाद ही दिखाई देते हैं। अगर आपका ओवुलेशन पीरियड जो है वो फोर्टीन्थ डे में होता है तो पीरियड के फोर्टीन्थ डे के बाद ही आपको प्रेगनेंसी के सिम्टम दिखेंगे, इससे पहले नहीं। फिर चाहे आपने ओवुलेशन से पहले रिलेशन मेंटेन किए हों, लेकिन ओवुलेशन के तुरंत बाद आपको pregnancy ke lakshan नहीं दिखते हैं। ओवुलेशन के ठीक छः से सात दिन बाद ही आपको pregnant hone ke lakshan दिखाई देंगे। देखिए फ्रेंड्स, बहुत सी महिलाएं ये बोलती हैं कि मैम हमारे पीरियड के बारहवें दिन या फिर चौदहवें दिन या फिर पीरियड के हमारे सोलहवें दिन और हमें ये शिकायत होती है कि उन दिनों में हमें एब्डोमिनल पेन होता है, पेट में हल्का हल्का दर्द हो रहा है, क्या ये प्रेगनेंसी का सिम्टम हो सकता है? तो देखिए फ्रेंड्स, पीरियड के बारहवें दिन, चौदहवें दिन, सोलहवें दिन और अठारहवें दिन, इन दिनों में यानी आपके पीरियड साइकिल के बीच के दिनों में जब भी आपको पेट में दर्द हो, ओवुलेशन होने का पेन हो सकता है, ना कि प्रेग्नेंट होने का। प्रेग्नेंट होने का जो पेन होता है, जो भी सिम्टम होते हैं लाइक पेट में हल्का दर्द, लोअर एब्डोमिनल क्रैम्प, ये सिम्टम पीरियड के बीसवें दिन के बाद ही होंगे। आपको इससे पहले आपकी बॉडी में जो सिम्टम्स दिखते हैं वो ओवुलेशन के सिम्टम होंगे। अब बात करते हैं पीरियड के बीसवें दिन के बाद ही प्रेगनेंसी सिम्टम क्यों दिखाई देते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ओवुलेशन के बाद तुरंत आप प्रेग्नेंट नहीं होती हैं, कम से कम छः से सात दिन का टाइम लगता है, इसलिए ओवुलेशन के बाद छः से सात दिन के बाद ही आपको प्रेगनेंसी के सिम्टम दिखाई देते हैं। जब आपके अंदर इम्प्लांटेशन सक्सेसफुली हो जाता है उसके बाद ही महिला सही मायने में प्रेग्नेंट होती है और उसी के बाद आपको प्रेगनेंसी के सिम्टम्स दिखाई देते हैं। अब ये सिम्टम क्या-क्या होते हैं तो मैं इस वीडियो में सिर्फ पेट में होने वाले कुछ बदलावों की बात करूंगी जो ये कंफर्म आपको कर देता है कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। देखिए, जब भी कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो ये नॉर्मल नहीं है। देखिए, आपके जब पीरियड आते हैं तो आपको कितने सिम्टम्स दिखाई देते हैं और जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तो एक बेबी आपके अंदर पलने वाला है तो उससे आपकी बॉडी में बहुत से चेंजेस आते हैं। इसलिए बहुत सी महिलाएं बोलती हैं कि हमें सिम्टम्स दिखाई नहीं देते। देखिए, एक से दो परसेंट महिला ही होगी जिसे प्रेगनेंसी के सिम्टम ना दिखाई दें, लेकिन अगर आप प्रेग्नेंट हो चुकी होंगी तो आपको प्रेगनेंसी के सिम्टम्स ज़रूर दिखाई देते हैं। 95 परसेंट आपको प्रेगनेंसी के सिम्टम दिखेंगे ही दिखेंगे जब आप प्रेग्नेंट होती हैं, क्योंकि आपकी बॉडी में बहुत से हार्मोन में चेंजेस होते हैं। खास करके ये जो मैं बात कर रही हूँ प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन की, जैसे ही आप प्रेग्नेंट होती हैं आपकी बॉडी में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन इंक्रीज हो जाता है और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन डायरेक्ट डाइजेशन के प्रोसेस को स्लो डाउन कर देता है, जिसके कारण आपका पेट फूलने लगता है, पेट में गैस, पेट बड़ा बड़ा सा फील होने लगता है। आपने कुछ नहीं भी खाया होता है तो भी आपका पेट बड़ा बड़ा सा फील होता है और पेट में हल्का दर्द होता है गैस की वजह से, और पेट खराब भी हो जाता है। बार बार लूज मोशन की शिकायत, कब्ज की शिकायत भी आपको कई बार हो सकती है। बार बार पोटी करने के लिए जाना पड़ता है या फिर कब्ज की शिकायत हो सकती है। हो सकता है दो से तीन दिन हो गए आपको पोटी ना आए या फिर आप पोटी कर कर भी रही हैं तो हार्ड स्टूल आप पास करें। कभी कभी इम्प्लांटेशन जब आपके अंदर होता है तो उस समय इम्प्लांटेशन पेन भी होता है और इम्प्लांटेशन पेन में आपको क्या होता है, हल्का सा दर्द होता है। ये जो दर्द होता है वो नाभि से नीचे वाले भाग में होता है, जिसमें आपको हल्की सी चुभन, हल्की सी झंझनाहट सी वहाँ पर फील होगी। ये दर्द भी पीरियड जैसा ही होता है, लेकिन पीरियड की जो इंटेंसिटी होती है वो तेज़ होगी, लेकिन जो इम्प्लांटेशन का दर्द होगा वो बिल्कुल हल्का सा होगा। अब आप पता कैसे कर सकती हैं कि ये जो दर्द है वो पीरियड का पेट में दर्द हो रहा है या फिर प्रेग्नेंट होने का पेट में दर्द हो रहा है। तो पीरियड के टाइम अगर आपको पीरियड होने का ये दर्द होगा तो ये दर्द होने के एक से दो दिन बाद या फिर कुछ घंटों के बाद आपके पीरियड आ जाएंगे। अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये दर्द प्रेग्नेंट होने का होगा। तो फ्रेंड्स बस इस वीडियो में इतना ही। फिर मैं मिलती हूँ आपको एक और नई वीडियो के साथ। तब तक अपना खास ख्याल रखें। Thank you guys.